दोस्तों, ये जो September का मंथ होने वाला है, इसमें बहुत सारे डिवाइसेस, बहुत सारे phones, smart watches, smart TVs launch होने वाले हैं। इसके साथ ही साथ कुछ एक्सेसरी भी आपको देखने को मिलेंगी। तो वैसे इस video में मैं आपको ऐसे टेन प्रोडक्ट्स के बारे में बताने वाला हूँ जो इंडिया में इसी महीने September में लॉन्च होने वाले हैं। इसमें smartwatch भी है, Smartphone भी है, SmartTV भी है और एक आध दो एक्सेसरी भी आपको देखने को मिल जाती हैं। तो अगर आप भी प्लान बना रहे हो, क्योंकि इस मंथ के एंड तक जो है big billion day sale आने वाला है और अमेजॉन का शायद से ग्रेट इंडियन सेल आ जाए, तो इसी सेल में बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो है लॉन्च होने वाले हैं। तो अगर आप भी ऐसे कुछ फ़ोन या फिर SmartTV बाय करने का सोच रहे हो तो वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि काफ़ी कमाल के प्रोडक्ट्स मैं आपको इस video में बताने वाला हूं जो इसी महीने में इंडिया में लॉन्च होने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों I think कि बहुत सारे लोग वेट कर रहे होंगे realme band 2 का। अभी मैंने कल ही परसों आपको बताया था कि ये जो है मलेशिया के अंदर में लॉन्च हो चुका है। अब इसकी ऑफिशियल लॉन्च डेट इंडिया में भी आ चुकी है। realme band 2 दोस्तों इंडिया में चौबीस September को लॉन्च हो रहा है और इसकी जो प्राइस है वो कुछ तीन हजार रुपए के आसपास आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आपको जो है पाँच से छह दिन का I think wait करना पड़ सकता है realme band 2 के लिए। तो अगर आप भी ऐसे पच्चीस सौ तीन हज़ार के आसपास कोई smartwatch या फिर कोई फिटनेस बैंड ढूंढ रहे हो तो आपको वेट करना चाहिए जरूर से realme band 2 का। 24 September को ये इंडिया में लॉन्च हो रहा है। इसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रोडक्ट है ये भी एक smartwatch है, ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है, आपको बस एक रिमाइंडर करना है। dizo watch 2, इसकी जो प्राइस है दोस्तों ये पैंतीस सौ रुपये वैसे रहेगी नॉर्मली, लेकिन ये आपको 22 September से सेल पर जा रहा है और ये सिर्फ और सिर्फ आपको दो हज़ार रुपये में मिलने वाला है। तो अगर आपको एक अच्छी smartwatch चाहिए जिसमें बहुत सारे बढ़िया फीचर्स मिले, एस पी ओ टू भी हो और जो है हार्ट रेट वगैरह भी हो, सिर्फ जी पी एस इसमें नहीं है, तो आपको डेफिनेटली 22 September को dizo watch 2 को बाय कर लेनी चाहिए। डील आपको मिस नहीं करनी चाहिए, नहीं तो फिर ये आपको बाद में पैंतीस सौ रुपये की ही मिलने वाली है। इसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रोडक्ट है ये SmartTV है, realme smart TV neo बोल के एक 32 इंच का टीवी रियलमी लॉन्च कर रहा है और इसकी जो प्राइस है दोस्तों कुछ अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास इंडिया में हो सकती है। ये भी 24 September को ही इंडिया में लॉन्च हो रही है। तो अगर आपको 32 इंच का कोई लेटेस्ट SmartTV बाय करना है तो आपको जरूर से रियलमी के इस टीवी का वेट करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि इस टीवी में आपको कुछ बढ़िया फीचर्स देखने को मिल जाए। इसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रोडक्ट है ये भी रियलमी की तरफ से आता है, एक Smartphone है नार्जो सीरीज का, रियलमी नार्जो फिफ्टी ए। ये फोन भी 24 September को इंडिया में लॉन्च हो रहा है और इसकी कुछ प्राइस 10 से बारह हजार रुपए के आसपास हो सकती है। तो अगर आपको ऐसा कोई बजट सेगमेंट का Smartphone बाय करना हो, 10 से बारह हजार का आपका बजट हो, तो आपको जरूर से रियलमी नार्जो फिफ्टी ए का वेट करना चाहिए। 24 September को ये फोन लॉन्च हो जाएगा, इसके बाद में आप इसको बाय भी कर सकते हो। फिर यहाँ पर दोस्तों जो अगला फ़ोन है वो भी काफ़ी कमाल का होने वाला है Xiaomi lovers के लिए है, Mi 11 Lite 5G NE। इस फ़ोन के बारे में मैंने कल ही आपको अपडेट दिया था। इस फ़ोन की भी ऑफिशियल डेट आ चुकी है। ये फ़ोन जो है 29 September को इंडिया में लॉन्च हो रहा है और इसकी जो प्राइस है दोस्तों कुछ 25 से सत्ताईस हज़ार रुपये के आसपास आपको देखने को मिल सकती है। तो ऐसा कुछ अगर आपको मिड फ्लैगशिप Smartphone बाय करना है, आपका बजट 25 से तीस हज़ार रुपये के आसपास है, तो ज़रूर से आपको इस फ़ोन के लिए वेट करना चाहिए। ये फ़ोन उनतीस September को इंडिया में लॉन्च हो रहा है। इसके बाद में दोस्तों अगला जो प्रोडक्ट है ये भी एक SmartTV है, रेडमी की तरफ से आती है। रेडमी की दो टीवीज दोस्तों लॉन्च होने वाली है, एक तो 32 इंच साइज में और दूसरा है 43 इंच साइज में। रेडमी की ये टीवी दोस्तों इंडिया में 22 September को लॉन्च हो रही हैं और जो स्टार्टिंग होगी 32 इंच टीवी की I think की 18,000 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। और जो 43 इंच का टीवी होगा वो शायद से आपको दोस्तों 25 से तीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर बेसिकली तीन टीवीज लॉन्च होने वाली हैं दोस्तों इसी 22 से लेके 25 September के बीच में। एक तो है रियलमी की टीवी और दो रेडमी लॉन्च कर रहा है। तो अगर आपको SmartTV बाय करना है तो आपको जरूर से इन टीवीज का वेट करना चाहिए। जब ये लॉन्च हो जाए उसके बाद ही आप सही से डिसाइड करके एक बढ़िया टीवी अपने लिए बाय कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों एक मोस्ट अवेटेड सीरीज इंडिया में बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं वीवो की तरफ से, vivo x70 series. इस फोन की भी ऑफिशियल लॉन्च डेट बाहर आ चुकी है। ये फोन दोस्तों इंडिया में 30 September को लॉन्च हो रहा है। तो अगर आप भी vivo x70 series का वेट कर रहे हैं, वैसे शायद से इसमें तीन फोन आपको इंडिया में देखने को मिलेगा, vivo x70, x70 Pro और शायद से x70 Pro Plus भी आपको इंडिया में देखने को मिल जाए। तो ये फोन 30 September को इंडिया में लॉन्च हो रहे हैं और इनकी दोस्तों प्राइस जो है आपको 50 से साठ हज़ार रुपए के आसपास देखने को मिलेगी, क्योंकि ये पूरे के पूरे फ्लैगशिप Smartphone देखने को मिलते हैं। इसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रोडक्ट है ये एक Tablet होने वाला है और मोटोरोला की तरफ से ये Tablet लॉन्च होने वाला है। इसकी लॉन्च डेट तो एग्जैक्टली अभी तक नहीं पता, पर ये big billion days सेल में ही लॉन्च होने वाला है। Big billion days सेल जो है कंपनी ने अभी बेसिकली फ्लिपकार्ट ने ऑफिशियली अनाउंस नहीं की है, तो इसकी जो डेट होने वाली है एक्सपेक्टेड दोस्तों कुछ 25 से 30 September के आसपास बिग बिलियन डे सेल चलने वाली है और इसी में जो है मोटोरोला अपना पहला Tablet इंडिया में लॉन्च करने वाला है। इसकी जो प्राइस होगी दोस्तों कुछ बीस हज़ार रुपये के आसपास होने वाली है और आप बोल सकते हो कि ये सीधा सीधा कॉम्पिटिट कर सकता है रियलमी पैड को, क्योंकि रियलमी पैड दोस्तों कुछ चौदह हज़ार रुपये के आसपास स्टार्टिंग है और ये अभी इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस है बीस हज़ार रुपये के आसपास है। तो अगर आपको भी ऐसे कुछ जो है पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार का आपको बजट, आपको एक Tablet बाय करना है तो ज़रूर से आपको मोटोरोला के इस टैब का वेट इंडिया में करना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रोडक्ट है ये एक Android TV Stick है। जैसे अभी आपको मी टीवी स्टिक देखने को मिलती है, अमेजोन की फायर टीवी स्टिक देखने को मिलती है, ऐसे ही रियलमी पहला अपना Android TV stick India में लॉन्च कर रहा है। इसकी लॉन्च डेट तो अभी ऑफिशियली नहीं पता, शायद से 24 September को ही वो लॉन्च कर दे, जब उनका स्मार्ट बैंड लॉन्च हो रहा है, SmartTV लॉन्च हो रही है, नार्जो 50 लॉन्च हो रहा है, शायद से उसी में अनाउंसमेंट कर दे। लेकिन 100% श्योर है कि आपको ये बिग बिलियन डेज सेल पर ही आप इसको बाय कर सकते हो। तो अगर आपको भी एक Android TV Stick लेनी है, आप मी टीवी नहीं लेना चाहते हो, मी टीवी स्टिक नहीं लेना चाहते हो या फिर अमेजोन की फायर टीवी स्टिक नहीं लेना चाहते हो, तो आपके सामने अब एक नया ऑप्शन है, आप रियलमी की जो है Android TV Stick भी ले सकते हो। इसकी कुछ प्राइस दो हज़ार रुपये के आसपास आपको देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों इस लिस्ट में जो सबसे लास्ट का प्रोडक्ट है ये भी एक Smartphone है, realme gt neo 2। ये फोन फिलहाल इंडिया में लॉन्च नहीं हो रहा है इस महीने, लेकिन इसी महीने ये फोन चाइना में लॉन्च हो रहा है। 22 September को realme gt neo 2 China में लॉन्च हो रहा है और इसके दोस्तों एक्सपेक्टेड प्राइस कुछ तीस हज़ार रुपए के आसपास होने वाली है। वैसे ये फोन आपको इंडिया में भी देखने को मिल जाएगा एक से डेढ़ महीने बाद, अक्टूबर इंडिया फिर नवंबर के फर्स्ट वीक तक ये फोन आपको इंडिया में भी देखने को मिल जाएगा। कमाल के फीचर्स आपको इस फोन में देखने को मिलते हैं, खास करके गेमर्स के लिए। तो दोस्तों यही कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो इस महीने लॉन्च हो रहे हैं। इसमें से बहुत सारे प्रोडक्ट इंडिया में भी लॉन्च हो रहे हैं। तो अगर आप दोस्तों इसी बिग बिलियन डे सेल या फिर अमेजोन की भी कोई 100% सेल आने वाले इस मंथ के एंड एंड तक, तो इसमें आपको बहुत अच्छे offers भी देखने को मिल सकते हैं, नए प्रोडक्ट्स भी होंगे, बैंक ऑफर भी होंगे। तो आप जरूर से अगर आपको फ़ोन smartwatch बाय करनी है, SmartTV बाय करनी है तो जरूर से आप इन offers में बाय कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि मेरे तरफ से दिया गया छोटा सा अपडेट आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करिए। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करो कुछ इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस video में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले video में।